नमस्कार, hindi sahitya warta में आप हैं इस वक्त सुभाष ठाकुर के साथ। दोस्तों, जैसा कि आप सब लोग जानते हैं कि 27 नवंबर 2022 को हिमाचल प्रदेश जो Assistant Professor College cadre की परीक्षा हिंदी की है वो होने जा रही है। तो I hope कि आप सब लोगों की तैयारियां बहुत बेहतरीन होंगी। एंड इसमें हम जो पी वाई क्यू सीरीज़ है वो हमने इसमें स्टार्ट की है। इससे पहले हमने अपने तीन पार्ट्स में जो 2018 वाला जो लास्ट टाइम का एग्ज़ाम हुआ था 17 में, तो उसको हमने डिस्कस किया था। आज हम यहाँ पर जो Assistant Professor College cadre है, देखिए ये 2016 इसमें लिखा हुआ है, हालांकि ये 2017 की एग्ज़ाम ये हुआ है, नोटिफिकेशन 2016 की थी। तो इसको हम डिस्कस करेंगे। इसमें जो प्रारंभिक 30 प्रश्न थे उनको हम देखेंगे। एक चीज़ यहाँ पर ध्यान देने वाली बात ये भी है कि ये जो जितने भी पेपर हम यहाँ पर डिस्कस कर रहे हैं, इसका जो लेवल मुझे लग रहा है कहीं ना कहीं थोड़ा ईजी लेवल के ये एग्ज़ाम हैं। अभी का पेपर है मेरे हिसाब से थोड़ा सा ज़्यादा मुश्किल वो हो सकता है। तो आपकी क्या राय है इस बारे में, वो भी आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। तो फिलहाल हम इन क्वेश्चंस को देखेंगे तो हमें उसके बाद आइडिया हो जाएगा कि किस तरीके के जो प्रश्न हैं वो इसमें रखे गए हैं। अगर इन प्रश्नों में मुझसे कोई गलती हो जाती है तो आप जो है वो कमेंट सेक्शन में जाकर इसे करेक्ट भी कर सकते हैं और अपनी राय और अपना सुझाव जो हमें दे सकते हैं। तो यहाँ पर पहला प्रश्न है, देखिए, हिंदुई साहित्य का इतिहास नामक जो पुस्तक है ये किसके द्वारा अनुदित हुई है? तो यहाँ पर इसका जो सही आंसर था देखिए वो था आपका लक्ष्मी सागर वार्ष्णेय। तो लक्ष्मी सागर वार्ष्णेय ने ये हिंदू साहित्य का इतिहास शीर्षक के नाम से अगर किसी पुस्तक का अनुवाद किया है तो ये थी गार्सा तासी की जो रचना है देखना, द इस्तवार द लॉ लिटरेचर इंदु हिंदुस्तानी पुस्तक, जिसका इसने हिंदी अनुवाद किया था लक्ष्मी सागर वार्ष्णेय ने। तो ये चीज़ आपको यहाँ पर ध्यान रख लेनी है। हो सकता है यहाँ पर इस प्रश्न को जो है पूछा जाए। हालांकि ये पुराने पेपर जो हैं आप देखेंगे बहुत सारे प्रश्न इसमें थोड़े बहुत कुछ एक रिपीट भी हुए हैं जो एचपीपीएससी ने लगातार किए हैं रिपीट, लेकिन हमेशा जो है रिपीट नहीं हो सकता क्वेश्चन, ये भी हमें ध्यान रखना पड़ेगा। लेकिन एक तरीका हमें पता है यहाँ पर कि जो आदिकाल से प्रश्न या फिर आपका साहित्य इतिहास लेखन से जो प्रश्न जो है वो ज़रूर पूछा जा रहा है। तो ये 1952 में इसका अनुवाद इन्होंने किया था, ये भी आपको ध्यान रख लेना है। दूसरी चीज़ कई बार पूछी गई है देखना एक एग्जाम में कि जो इस्तवार द लॉ लिटरेचर इंदो हिंदुस्तानी है इसके कितने संस्करण हैं, तो ये भी आपको यहाँ ध्यान रख लेना है कि इसके जो तीन संस्करण रहे हैं। हो सकता है ये चीज़ भी आपको यहाँ पर पूछी जाए। नेक्स्ट आता है यहाँ पर कि इसके बाद जो अगली रचना है देखिए किशोरीलाल गुप्त एक नाम है, इन्होंने जो एक रचनाकार रहे हैं आपके जिनका नाम था जॉर्ज ग्रियर्सन, इन्होंने साहित्य इतिहास लेखन की एक पुस्तक लिखी है जिसका नाम है देखिए the modern vernacular literature of Hindustan. तो ये 1888 में इसको इन्होंने लिखा था और इसका रूपांतरण इन्होंने किया है हिंदी साहित्य का जो प्रथम इतिहास नाम से उन्नीस सौ सत्तावन में। तो ये आपको ध्यान रख लेना है, किशोरीलाल गुप्त जो रहे हैं इन्होंने उन्नीस सौ सत्तावन में एक रचना रही है the modern vernacular literature of Hindustan, उसका अनुवाद इन्होंने किया था। ठीक है, उन्नीस सौ सत्तावन में किशोरीलाल गुप्त, यहाँ पर इसका जो दूसरा है, ठीक है। गणपति चंद्र गुप्त, इनसे आपको याद रख लेना है कि इन्होंने हिंदी साहित्य का वैज्ञानिक इतिहास लिखा था, ये हम सब लोग जानते हैं, जिसमें इन्होंने जो आपका तीन भागों में उसको रखा है, देखना, जो आपका पूर्व भाग, माध्यमिक और जो आपका आधुनिक भाग है, इस तरीके से इसने रखा था इसको, ठीक है। श्याम सुंदर दास, इन्होंने तो साहित्य इतिहास से रिलेटेड बहुत सारी पुस्तकें लिखी हैं, लेकिन इनके बारे में सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि इनसे जो हम मानते हैं कि अध्यापकीय जो आलोचना है वो शुरुआत जो है वो इनसे मानी जाती है। इस चीज़ को आप यहाँ पर ध्यान रख लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है यहाँ पर, दूसरा प्रश्न देखिए, रीतिकाल का जो दूसरा नाम है वो श्रृंगार काल नाम किसने सुझाया है? तो ये वाला प्रश्न भी बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है। यहाँ पर देखना, यहाँ पर जो पूछा गया है रीतिकाल का जो नाम है ये किसने सुझाया है, तो सुझाव की बात यहाँ पर जो दी थी, देखिए ये दी थी आपके जो आचार्य रामचंद्र शुक्ल हैं, इन्होंने इसको ये नाम सुझाया था। और ये बात इन्होंने कहाँ पर कही थी, देखना, जो रीतिकाल का जो प्रथम प्रकरण आता है उसके बिल्कुल अंत में ये लाइन इन्होंने कही है, जहाँ पर ये कहते हैं कि वास्तव में श्रृंगार और वीर इन्हीं दो रसों की रचनाएं जो हैं इस काल में हुई हैं, प्रधानता जो श्रृंगार की ही रही। ये भी आपको ध्यान रख लेना है कि श्रृंगार की ही ये प्रधानता मानते हैं रीतिकाल में, अगर हम रस के आधार पर बात करें। आगे इन्होंने क्या कहा था, आगे ये कहते हैं कि इससे इस काल को रस के विचार से कोई श्रृंगार काल कहे तो कह सकता है। तो इसने बोला था कि अगर कोई इसे श्रृंगार काल नाम देना चाहे तो इसे श्रृंगार काल नाम दे सकता है। और हम बाद में देखते हैं कि विश्वनाथ प्रसाद मिश्र ने जो ये नाम इसे दिया था, ये नाम आपको याद रख लेना है कि विश्वनाथ प्रसाद मिश्र जो रहे हैं इन्होंने इस काल को क्या नाम दिया, इसको जो है श्रृंगार काल नाम दिया। तो सुझाव जो दिया था ये आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने दिया है। यहाँ पर रामकुमार वर्मा है, देखना, ये इसको कलाकाल कहते हैं, इसको आपने याद रख लेना है। मिश्र बंधु जो है ये इसको क्या कहते थे, अलंकृत काल कहते हैं। तो डॉक्टर नगेंद्र तो खैर यही कहेंगे रीतिकाल, ठीक है। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि जो शुक्ल हैं इसका कथन भी कई बार पूछा जाता है, देखना कि श्रृंगारात्मक दृष्टि से अगर कोई इसे इस काल को रस के विचार से श्रृंगार काल कहे तो वो कह सकता है। ये चीज़ भी इसकी इंपॉर्टेंट है। I hope कि आपका ये क्वेश्चन जो है वो बहुत अच्छे से क्लियर हो गया होगा। तो चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर और देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। यहाँ पर बोला गया है, देखिए, अपभ्रंश को पुरानी हिंदी किसने कहा है। आपने देखा होगा, चाहे 2014 का पेपर आपने देखा होगा, चाहे 2017 वाला जो पेपर हुआ है वो देखा होगा, या फिर ये 16 वाला जो पेपर हम देख रहे हैं, इस वाले प्रश्न को हमेशा यहाँ पर पूछा गया है इन तीनों पेपर में जो भी इससे पहले हुआ है। हाँ, बस थोड़ा सा इसको घुमा के पूछा गया है। पहले पहल जो इसके बाद का पेपर हुआ था उसमें पूछा था कि लोक भाषा को अपभ्रंश नाम न देकर देशी भाषा किसने कहा है, तो वहां पर ऐसे पूछा था। अब यहां पर यह कह रहा है कि जो अपभ्रंश को पुरानी हिंदी किसने कहा, ठीक है, ऐसा ही प्रश्न है, लोक भाषा वाला प्रश्न नीचे है, देखिए दोनों ही प्रश्न एक दूसरे से मतलब मिलते जुलते प्रश्न हैं। यहाँ पर पुरानी हिंदी बोला गया है, तो पुरानी हिंदी जो दिया है ये दिया था आपका चंद्रधर शर्मा गुलेरी ने, ठीक है, नाम। यहाँ पर ध्यान देने वाली बात यह है कि जो आपका चंद्रधर शर्मा गुलेरी रहे, इन्होंने किस अपभ्रंश को जो है वो पुरानी हिंदी कहा है। अपभ्रंश की जो उत्तरकालीन अवस्था रही या जिसको हम परवर्ती अपभ्रंश कहते हैं, उसको इसने पुरानी हिंदी कहा है। पर यहाँ पर दूसरी चीज़ क्या है, देखिए रामचंद्र शुक्ल ने भी प्राकृताभास हिंदी या पुरानी हिंदी कहा है, ये भी आपको याद रख लेना है। आचार्य जो आपके राहुल सांकृत्यायन रहे हैं, इन्होंने भी वैसे पुरानी हिंदी नाम दिया है, लेकिन यहाँ पर इसका जो सही आंसर होगा वो होगा चंद्रधर शर्मा गुलेरी, जिन्होंने पहले पहल जो है अपभ्रंश को क्या नाम दिया, पुरानी हिंदी नाम ही दिया है। ये वाला प्रश्न इंपॉर्टेंट है। अब आता है दूसरा प्रश्न जिसकी बात मैं कह रहा था कि ये प्रश्न जो बहुत बार क्या पूछा गया है, मतलब रिपीट हुआ है, थोड़ा सा घुमा फिरा के इसको पूछ रहे हैं अपभ्रंश से ही। तो ये कहते हैं कि भरत मुनि ने लोक भाषा को क्या कहा है। अब देखिए लोक भाषा कौन सी थी उस वक्त, वो थी अपभ्रंश, ठीक है। पहली चीज़ तो आपको ये याद रख लेना है कि लोक भाषा कौन सी थी, अपभ्रंश थी। लेकिन इसने लोक भाषा को क्या नाम दिया, अपभ्रंश नाम न देकर, ये प्रश्न लास्ट टाइम पूछा गया था देखना कि अपभ्रंश नाम न देकर इसको देश भाषा कहा था। तो वहीं से आपको ये ध्यान रख लेना है कि देश भाषा किसने कहा है, भरत मुनि ने कहा है। ये तीसरी शती के आसपास विद्यमान रहे हैं, इसको भी आपने यहाँ पर ध्यान रख लेना है जो भरत मुनि थे। इनकी प्रसिद्ध रचना है नाट्यशास्त्र, एंड नाट्यशास्त्र में ही इन्होंने अपभ्रंश के बारे में सबसे पहले विचार किया है, जहां पर ये अपभ्रंश को क्या कहते हैं, विभ्रष्ट इन्होंने कहा था इसको। ये भी आपको याद रख लेना है। ये प्रश्न भी कई बार पूछा जाता है कि इसने क्या शब्द दिया है, इसके लिए विभ्रष्ट शब्द का इस्तेमाल किया था। तो I hope कि आपका ये वाला प्रश्न भी क्लियर हो गया होगा। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर और देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। अगला प्रश्न है देखिए, भक्ति काल से वास्तविक हिंदी साहित्य का आरंभ जो है वो किस विद्वान ने माना है। तो आसान सा प्रश्न है ये। यहाँ पर देखिए भक्ति काल से वास्तविक हिंदी साहित्य का आरंभ। देखिए अगर यहाँ पर प्रश्न ऐसा होता कि हिंदी साहित्य इतिहास लेखन या हिंदी साहित्य का पहला जो वास्तविक जो ग्रंथ माना जाता है या सही अर्थों में हिंदी साहित्य का पहला इतिहास ग्रंथ माना जाता है, तो वो माना जाता है जॉर्ज ग्रियर्सन का the modern vernacular literature of Hindustan, जो ऐसा पहला इतिहास ग्रंथ माना जाता है जिसमें केवल हिंदी के रचनाकारों को ही स्थान दिया गया है। तो ये दो चीजें होगी इसके बारे में। अगर ऐसा प्रश्न पूछा होता कि हिंदी साहित्य का पहला इतिहास ग्रंथ सही अर्थों में कौन है, तो जॉर्ज ग्रियर्सन का इतिहास ग्रंथ हो जाएगा। लेकिन इस प्रश्न में क्या पूछा गया है, इसमें पूछा गया है कि भक्ति काल से वास्तविक हिंदी साहित्य का आरंभ किस विद्वान ने माना है, तो ये हजारी प्रसाद द्विवेदी जी ने माना है। बहुत ही महत्वपूर्ण नाम है देखना हजारी प्रसाद द्विवेदी का, हिंदी साहित्य इतिहास ग्रंथकारों में से और साहित्य इतिहास के जो प्रमुख आलोचक रहे हैं, समीक्षक हजारी प्रसाद द्विवेदी।
इसको आपने याद रख लेना है कि ये क्या रहे, हिंदी साहित्य का आरंभ जो है इनसे माना जाता है। और ये वाला जो लेक्चर है ये ना सिर्फ कॉलेज कैडर के लिए तो मुझे लगता है इससे ज़्यादा मुश्किल रहेगा, लेकिन जो एल टी टेट वगैरह या एल टी कमीशन या फिर पीजीटी हिंदी की तैयारियां कर रहे हैं उनके लिए बहुत ही अच्छा एग्जाम है। इसी लेवल के प्रश्न आपको जो है पूछे जा सकते हैं। तो अगर एल टी और पीजीटी वाले स्टूडेंट इसको देख रहे हैं तो उनके लिए बहुत ज़्यादा उपयोगी है। नेक्स्ट आता है यहाँ पर देखिए जो राहुल सांकृत्यायन है, इनका हिंदी काव्य धारा का था, ये आप सब लोग जानते हैं। शुक्ल ने किससे माना है, देखिए ये बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है कि वास्तविक हिंदी साहित्य का आरंभ जो है आचार्य रामचंद्र शुक्ल किससे मानते हैं। तो यहाँ पर आपको याद रख लेना है कि इन्होंने वैसे अपभ्रंश साहित्य को तो इसने पूर्व पीठिका के तौर पर रखा है देखना हिंदी साहित्य की, लेकिन फिर भी आपको याद रख लेना है कि ये कहते हैं कि जब से प्राकृत जो है वो बोलचाल की भाषा न रह गई तभी से क्या हुआ, अपभ्रंश साहित्य का आविर्भाव समझना चाहिए। तो शुरुआत हम वैसे वहीं से मानते हैं। अगर हम शुक्ल से देखें तो इन्होंने ये वाली लाइन कही है अपने जो आदिकाल का प्रकरण नंबर दो है देखना अपभ्रंश काव्य, उसके अंतर्गत ये प्रारंभिक पंक्ति आती है और ये बहुत बार पूछी गई है एग्जाम में, ठीक है। आप देखेंगे यही वाली पंक्ति का प्रश्न जो है आगे आपको मिल भी जाएगा। तो शुक्ल जो है यहाँ से मानते हैं कि अपभ्रंश साहित्य का आविर्भाव जो है वो यहाँ से हुआ था, लेकिन वास्तविक हिंदी साहित्य का आरंभ अगर भक्ति काल से माना है तो ये इसका आंसर हो जाएगा हजारी प्रसाद द्विवेदी। आई होप कि आपका ये डाउट अब क्लियर हो गया होगा कि जॉर्ज ग्रियर्सन इसका आंसर क्यों नहीं होगा। जॉर्ज ग्रियर्सन है जिनने सही अर्थों में हिंदी साहित्य के पहले इतिहास ग्रंथ की रचना की है, the modern vernacular literature of Hindustan, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला प्रश्न है देखिए, श्रावकाचार पुस्तक के रचयिता कौन है। देखिए जो श्रावकाचार रचना है यहाँ पर सीधा सा डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा गया है, तो इसका आंसर था देवसेन, जो 250 छंदों में इसमें क्या है श्रावक धर्म का वर्णन मिलता है और 933 ईस्वी की ये रचना मानी जाती है। एंड सबसे पहले देवसेन ने माना कि ये हिंदी का सॉरी देवसेन ने नहीं, डॉक्टर नगेंद्र ने माना कि ये हिंदी का प्रथम ग्रंथ रहा है, ठीक है। तो ये भी हम सब लोगों के लिए बहुत ही ज़रूरी प्रश्न है देखना यहाँ पर। और जितने भी आदिकालीन यहाँ पर रचनाकार रहे हैं सारे के सारे, तो यहाँ पर शालिभद्र सूरी जो रहे हैं देखिए इनकी जो रचना थी वो थी भरतेश्वर बाहुबली रास, और ये हिंदी में रास परंपरा की प्रथम रचना मानी जाती है। अगर इस तरीके से प्रश्न पूछा जाता है कि हिंदी में रास परंपरा के प्रथम रचनाकार कौन रहे हैं, तो इसका आंसर हो जाएगा आपका शालिभद्र सूरी, जिसने भरतेश्वर बाहुबली रास लिखी थी। इसके अलावा दूसरे नंबर पर पुष्पदंत हैं, जिनकी सबसे प्रसिद्ध रचना आती है आपका तिरसठी महापुरुष गुणालंकार, जिसे महापुराण के नाम से भी जाना जाता है। इसमें इन्होंने 63 महापुरुषों का जीवन चरित्र रखा है और साथ ही साथ जो जैन तीर्थ कर रहे हैं उनका भी जीवन चरित्र जो है इसमें हमें देखने को मिलता है। पुष्पदंत इन्हें जो आपका नाम रहा है देखना शिव सिंह सेंगर, वो इन्हें पुष्य या पुण्य कवि कहते थे और इन्होंने हिंदी का पहला कवि इन्हें माना है। ये भी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, हो सकता है इसके बारे में भी प्रश्न जो है वो पूछ लिया जाए। इसके अलावा इन्होंने कुछ अपने स्वयं को इन्होंने कुछ परिभाषाएं, ये उपाधियां भी दी हैं। तो सबसे इंपॉर्टेंट इनकी जो उपाधि जो स्वयं को बोला करते थे तो वो थी अभिमान मेरू। ये भी इंपॉर्टेंट है, इससे कई बार प्रश्न पूछा जाता है। इसके अलावा अन्य कुछ इसकी उपाधियाँ रही हैं वो कौन कौन सी थी, ये आप जो है कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। एक प्रश्न को आपको और ज़्यादा अच्छे से याद रखने के लिए बहुत सारी चीज़ें जो आपकी निकल जाती हैं एक प्रश्न को अगर आप इस तरीके से करते हैं। जैनाचार्य मेरुतुंग, इनकी जो प्रसिद्ध रचना है देखिए वो है आपकी प्रबंध चिंतामणि, इंपॉर्टेंट ग्रंथ है ये वाला भी। एंड प्रबंध चिंतामणि से प्रश्न ये भी पूछा गया था, ये भी एक बार फिर से इस रचना को 2018 वाले प्रश्न में भी पूछा गया था कि इसमें क्या था कि ये भोज प्रबंध ढंग के रचनाकार रहे हैं और इन्होंने भोज प्रबंध ढंग की रचना जो लिखी थी वे थी प्रबंध चिंतामणि, ये भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है यहाँ पर, बाल चंद विद्या वही भाषा दुहु नहीं लग, लग गई दूजन हासा। ये वाली जो पंक्ति है देखिए, इसका जो सही आंसर क्या हो जाएगा, विकल्प नंबर आपका बी हो जाएगा, जो विद्यापति की ये रचना रही है, ये जो काव्य पंक्ति रही है विद्यापति की, इसको आप यहाँ पर याद रख लीजिए। एंड कीर्तिलता इसकी बहुत ही इंपॉर्टेंट कृति है, देखना, वहां से आपको ध्यान रख लेना है। हालांकि पंक्तियां जो है वो कहीं से भी पूछी जा सकती हैं, लेकिन फिर भी विद्यापति हो गया, हेमचंद्र हो गया, अमीर खुसरो हो गया, या फिर आपके पुष्प पुष्पदंत की इतनी ज़्यादा ज़रूरी नहीं है, आपका स्वयंभू हो गया, इनकी रचनाएं, इनकी जो पंक्तियां हैं वो ज़रूर एग्जाम में पूछी जाती हैं। तो पंक्तियों के लिए तो वैसे कहीं से भी प्रश्न आ सकता है, इसलिए हमें क्या है ज़रूरत कि कहीं से भी जो भी प्रश्न बनता है उसको देखना पड़ेगा कि कौन सी पंक्ति जो है ज़रूरी है। अगला प्रश्न था यहाँ पर, प्रबंध चिंतामणि के रचनाकार कौन है? तो आई थिंक ये मैंने पहले ही आपको बता दिया है, तो ये जैनाचार्य मेरुतुंग हैं। इसके अलावा यहाँ पर विद्याधर रहे देखना, तो विद्याधर का नाम कहाँ पर आता है? विद्याधर ने जो एक रचना आती है प्राकृत पैंगलम, तो इसमें जो है किस किस की रचनाएं मिलती हैं, विद्याधर की भी मिलती हैं, शारंगधर की भी मिलती है और जज्जल की जो रचना रही है, इनके का जो रचनाएं हैं वो सब क्या हैं, वो हमें मिलती हैं आपके प्राकृत पैंगलम में, ठीक है। तो यहाँ पर इसका आंसर क्या हो जाएगा, देखिए प्रबंध चिंतामणि वो था जैनाचार्य मेरुतुंग, लेकिन विद्याधर आपको याद रख लेना है, ये साहित्य शास्त्र के अंतर्गत भी आएंगे एक नाम विद्यापति का, तो इन्होंने एकावली शीर्षक से भी लिखी थी, वो भी आप ध्यान रखिए। हेमचंद्र बड़ा इंपॉर्टेंट नाम है देखना, शब्द अनुशासन इसकी सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट कृति है। हालांकि प्राकृत व्याकरण भी एक ग्रंथ रहा, उसको भी याद रख लेना है। कई बार पूछा जाता है कि हेमचंद्र ने जो व्याकरण लिखा कितनी भाषाओं में, तो तीन भाषाओं में उसके तीन भाग रखे हैं। प्रारंभिक भाग जो था वो संस्कृत का था, जिसको काव्यानुशासन नाम दिया गया। द्वितीय भाग जो था प्राकृत व्याकरण, जिसको प्राकृत का में लिखा गया था। तृतीय भाग जो है जो उन्होंने अपभ्रंश में लिखा था उसको हम सिद्ध हेम या शब्दानुशासन के नाम से जानते हैं। तो शब्दानुशासन जो है वो तीसरी इसकी प्रमुख रचना है जो हम आदिकाल के अंतर्गत इसको पढ़ते हैं। सोमप्रभ सूरी, इसकी थी कुमारपाल बोध, जबकि यहाँ पर कुमार हेमचंद्र की जो है वो कुमारपाल चरित है। इन दोनों से ये रचनाएं भी बहुत बार पूछी जाती हैं, कुमारपाल चरित और कुमारपाल प्रतिबोध, ठीक है। कुमारपाल प्रतिबोध जो है ये है सोमप्रभ सूरी की रचना। यहाँ पर थोड़ा सा कंफ्यूजन रहता है इन दोनों रचनाओं में, तो इसको आप एक बार जरूर देख लीजिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, देखिए प्रश्न संख्या नौ है, भला हुआ जो मरिया बहिणी मारा कंतु लज्जम तू व्यवसिहूं जय भग्गा घरियंतु, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए एक तो वीरता परक ये रचनाएं रही हैं, पहली चीज़ तो आपको ये याद रख लेना है कि वीरगति से वीरगति को प्राप्त जब वो एक सैनिक है, ठीक है, वो कह रहा है कि अगर वो घर वापस आ जाता तो कहीं ना कहीं वो क्या है, वो कायर समझ समझा जाता। अच्छा हुआ कि वो युद्ध में मारा गया, ठीक है, एक जो सैनिक की पत्नी ये यहाँ पर कह रही है। तो ये वाली जो पंक्ति है उपयुक्त दोहा किस कवि का है, तो आपको याद रख लेना है ये हेमचंद्र का। बहुत सारे लोग जो है इसका आंसर शब्द अनुशासन कर देते हैं, लेकिन इसका आंसर जो शब्द अनुशासन नहीं होगा, बल्कि ये जो कुमारपाल चरित की रचनाएं हैं, ठीक है, रचना नहीं पंक्ति है ये कुमारपाल चरित की। ये वाला प्रश्न भी कई बार पूछा जाता है, तो यहाँ पर भी आंसर कई बार गलत हो जाता है। जल्दबाजी में हम शब्द अनुशासन ही कर देते हैं, क्योंकि हम शब्द अनुशासन पढ़ के गए होते हैं कि हेमचंद्र की है। अगर मान लीजिए रचना दी होगी तो यहाँ पर क्या हो जाएगा आपका कुमारपाल चरित। कुमारपाल चरित में क्या है, राजा जो कुमारपाल रहे हैं ये हेमचंद्र के क्या थे, आश्रय कवि रहे हैं, ठीक है, या आश्रयदाता रहे, मतलब हेमचंद्र उनके, हेमचंद्र के आश्रयदाता रहे आपके कुमारपाल, ठीक है, ये चीज़ है। तो उसके बारे में यहाँ पर इस रचना में मिलता है। लेकिन यहाँ पर ये पंक्ति जो है ये एक जो सेना का प्रमुख है देखना, उसकी पत्नी के द्वारा कही गई है। ओके, नेक्स्ट यहाँ पर जितने नाम और हैं देखना, यहाँ पर स्वयंभू की पंक्ति है, ये इंपॉर्टेंट हो सकती है, इनको आपने देख लेना कि स्वयंभू की कौन कौन सी पंक्तियाँ जो महत्वपूर्ण है, बाकी यहाँ से कोई ज़्यादा प्रश्न नहीं बनेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है यहाँ पर देखिए प्राकृत पैंगलम, ये वाला ग्रंथ भी मैंने आपको पहले ही बता दिया कि प्राकृत पैंगलम के जो संग्रहकर्ता या संकलन करता है वो कौन है, वो थे आपका जो लक्ष्मीधर रहे, इन्होंने इसका क्या किया, संग्रहण किया है। ये इंपॉर्टेंट प्रश्न है देखना कि जो आपका चौदहवीं शती के अंत में इसको किसने किया था, लक्ष्मीधर ने किया था, याद रखिए आपको चौदहवीं शती के अंत में, ठीक है। लेकिन इसमें रचनाएं अगर पूछी जाए कि किस किस की रचनाएं जो मिलती हैं, तो वो फिर हो जाएगा आपका विद्याधर हो जाएगा, एंड साथ ही साथ आपका जो जज्जल का नाम आता है, बब्बर का नाम आता है, एंड शारंगधर का नाम आता है, तो ये सारे नाम इसमें आ जाते हैं, इनको आप यहाँ पर ध्यान रख लीजिए। एक बार मैं फिर से बता दूं, विद्याधर, शारंगधर, जज्जल, बब्बर, इनकी रचनाएं मिलती हैं प्राकृत पैंगलम में, लेकिन इसको जो संकलित किया था ये किसने किया था, ये किया था लक्ष्मीधर ने। ये नाम भी इंपॉर्टेंट है, इसको आपने याद रख लेना है। और इसकी टीका किसने लिखी थी, ये वाला क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट है, तो इसको भी आपको याद रख लेना है कि इसकी जो टीका या इसके टीकाकार या इसको हम व्याख्याकार भी कहते हैं, तो वो किसने लिखी है, तो ये आपको याद रख लेना है कि जो वंशीधर नामक कोई विद्वान रहे हैं उन्होंने क्या किया, इसकी टीका लिखी थी। ये भी हो सकता है पूछा जाए। यहाँ पर एक नाम है देखिए श्रीधर। श्रीधर जो है ये आदिकालीन रचनाकारों में आता है, लेकिन यहाँ पर हम इसको भक्तिकालीन जो वीर रसात्मक लेखक लेखक हैं उनके अंतर्गत भी देखते हैं। तो इनकी एक रचना आती है रणमल छंद, तो ये रासो साहित्य के अंतर्गत भी आती है और आपका भक्तिकालीन वीर रसात्मक साहित्य के अंतर्गत भी इसको रखा जाता है। जो ईडर के राजकुमार राजा रणमल रहे हैं उनकी वीरता का वर्णन इसमें मिलता है, ये भी आपको ध्यान रख लेना है। यहाँ से भी प्रश्न जो है पुराने पेपर में पूछा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, निम्नलिखित में से कौन सा पंचमकार में शामिल नहीं था। देखिए जो पंचमकार हैं इनका संबंध पहली चीज तो आपको याद रख लेना है कि किनसे था, ये था सिद्ध साहित्य से। सिद्धों में जो विकृतियां आ गई थी कि पांच मकार जो ये मानते हैं, पांच जो विकार थे, इसमें कौन कौन से हैं देखना, मांस, मदिरा, मुद्रा, मत्स्य, मैथुन, ठीक है, ये इसमें रहती हैं। मांस, मदिरा, मुद्रा, मैथुन एंड जो आपका मत्स्य, ठीक है, ये चीज़ें इसमें आती हैं। तो यहाँ पर मंत्र जो था वो इसमें नहीं होगा। जो ये पांच विकृतियां हैं देखना, इन्हीं को माना जाता है कि ये किसमें थे, जो आपका बौद्ध तांत्रिक माने जाते हैं देखना, उनमें क्या है, उनमें ये वामाचार मतलब जो बुराइयां थी वो अपने चरम पर थी। लेकिन यहाँ पर आपको ध्यान ये रख लेना है कि इनमें जो आपके सिद्ध रहे हैं, सिद्धों में एक नाम आए हैं देखना, लुईपा, ठीक है। जो लुईपा थे उन्होंने क्या कहा था, का तरुवर पंच विडाल चंचल चिए पैठो काल। तो उन्होंने भी पांच विकारों की बात की है, तो ये अलग से थे देखना, वहां से भी हो सकता है आपको पूछा जाए, का तरुवर पंच विडाल चंचल चिए पैठो काल। तो यहाँ से प्रश्न एक यूजीसी नेट में भी पूछा गया था कि जो लुईपा रहे हैं उन्होंने किन किन पांच विकारों की बात की है, ठीक है। तो आलस्य, हिंसा, काम, चिकित्सा और मोह, ठीक है, ये इसने माने थे। तो हो सकता है ये भी आपको यहाँ पर पूछा जाए। ओके, तो ये भी इंपॉर्टेंट प्रश्न एक बन सकता है, लेकिन ये ध्यान रख लेना है पंचमकार जो हो किससे संबंधित है, वो है सिद्धों से संबंधित। सिद्धों ने अपने जो अपना जो मार्ग रखा इनका, देखिए वो इन्होंने अपने इस इसका प्रचार, इन्होंने प्रचार प्रसार कहाँ पर किया था, ये वाला प्रश्न भी पूछा जा सकता है, ठीक है। तो देश का जो पूर्वी भाग रहा वहाँ पर ये रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, जयचंद प्रकाश पुस्तक के रचयिता कौन है? तो डायरेक्ट क्वेश्चन यहाँ पर एक बार फिर से पूछा गया है, सीधा सा रचना से रिलेटेड। और ये जो जयचंद प्रकाश है देखना, वीर वीर जो गाथात्मक रचनाएं हैं, जो रासो साहित्य उसके अंतर्गत आता है, इसमें जो राजा जयचंद है उसकी वीरता का वर्णन मिलता है। यहाँ पर थोड़ा सा कंफ्यूजन होता है इस रचना को लेकर के, तभी मैं समझता हूँ इसको बार बार पूछा जाता है। एक है जयचंद प्रकाश, एक है जयचंद जय मयंक जस चंद्रिका। तो ये जो रचनाएं हैं देखिए, ये है भट्ट केदार की रचना जो जयचंद प्रकाश है। जय मयंक जस चंद्रिका जो रही, ये रही मधुकर कवि की रचना, ठीक है, मधुकर भट्ट के नाम से जिन्हें जाना जाता है। तो ये दोनों ही दोनों रचनाओं में ही क्या मिलता है, जयचंद की ही वीरता मिलती है, लेकिन ये दोनों ही रचनाएं हुआ अज्ञात हैं, ठीक है, ये याद रखने वाली बात है इनसे। बाकी चंदवरदाई और जगनिक ये बहुत ही इंपॉर्टेंट नाम है, इन सबको हम जानते हैं। दयालदास नाम इसमें इतना ज़्यादा महत्वपूर्ण नहीं है, तो यहाँ से भी हो सकता है प्रश्न पूछा जाए। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, नरपति नालह ने किस ग्रंथ की रचना की थी? तो ये भी रासो साहित्य से ही प्रश्न रखा गया है। नरपति नालह की जो रचना थी ये थी बीसल देव रासो। डायरेक्ट क्वेश्चन यहाँ पर रहा है। रासो साहित्य से जितने भी प्रश्न यहाँ पर हमने देखे, चौदह से लेकर के सत्रह अठारह तक जो भी तीन पेपर हुए हैं उनमें रासो ग्रंथों से जरूर प्रश्न बना है। तो रासो ग्रंथ भी हम सब लोगों को पढ़ने की जरूरत है, वहां से भी प्रश्न जो है हमें पूछा जा सकता है। नरपति नाला की बीसल देव रासो, खुमाण रासो दलपति विजय की रचना है, परमाल रासो जगनिक की रचना रहेगी, हमीर रासो जो है ये शारंगधर की रचना मानी जाती है। लेकिन हमीर रासो से आपको याद रख लेना है कि हमीर रासो जो राहुल सांकृत्यायन ने जज्जल नामक कवि की भी मानी है, ये भी हो सकता है पूछा जाए, लेकिन इतना डिटेल में वैसे अभी तक आया नहीं है प्रश्न, चलिए फिर भी देखते हैं। नेक्स्ट आता है यहाँ पर रणमल छंद काव्य के रचयिता कौन है? तो ये प्रश्न मैंने पहले ही डिस्कस कर लिया था, तो श्रीधर की ये रचना है, ये भी रासो साहित्य के अंतर्गत ही आता है, इसको भी आप याद रख लीजिए। नागार्जुन ये एक पुराने जो लेखक रहे हैं देखना, नागार्जुन हालांकि आधुनिक काल के भी रहे, लेकिन माध्यमिका माध्यमिक कारिका रही है देखना उनकी, ये आपको याद रखना है, ये भी इंपॉर्टेंट नाम है नागार्जुन का। ओके, तो बाकी तो यहाँ पर वही है विद्याधर, इसको हम देख चुके हैं। मधुकर कवि की मैंने आपको बता दी कि इसमें क्या है, इसकी जो जयमयंक जस चंद्रिका है विद्याधर की एकावली होगी। बाकी विद्याधर जो है दूसरा आपका प्राकृत पैंगलम में भी आता है। नागार्जुन जो प्राचीन लेखक थे, है ना, उसकी क्या है, माध्यमिका है। बाकी जो आधुनिक काल का नागार्जुन है उसकी तो बहुत सारी कृतियां हैं, वो हम सब लोग जानते हैं। तो यहाँ पर इसका आंसर क्या हो जाएगा, विकल्प नंबर ए हो जाएगा। तो I hope कि आप जो है इस प्रश्नोत्तरी को एंजॉय भी कर रहे होंगे। अगर आपको हमारा ये प्रयास अच्छा लग रहा है तो कमेंट सेक्शन में जाकर ज़रूर बताइए, हमारे हौसला अफजाई कीजिए। और अगर आप चाहते हैं कि ये जो चीज़ें हैं वो और लोगों तक भी पहुँचे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें, क्योंकि कहते हैं कि ज्ञान का जो विस्तार होता है वो किससे होता है, वो बांटने से ही बढ़ता है। नेक्स्ट आता है गोरख जगायो जोग भक्ति बगायो लोग, ये पंक्ति भी बहुत बार पूछी जाती रहती है, तुलसीदास की ये पंक्ति है, इसको भी हमें याद रखना है। बाकी दूसरी चीज़ ये है कि पंक्तियां तो जो भी है देखिए वो कहीं से भी पूछी जा सकती हैं, उसके लिए हम कुछ भी नहीं कर सकते हैं। एक चीज़ इंपॉर्टेंट हो सकती है ये हमारे लिए कि आचार्य रामचंद्र शुक्ल, जितनी भी यहाँ पर हमने क्वेश्चन देखे उनमें हमेशा शुक्ल को ही यहाँ पर फोकस किया गया है। तो यहाँ पर देखिए भक्ति का जो सोता दक्षिण की ओर से धीरे धीरे उत्तर भारत की ओर पहले से ही चला आ रहा था, उसे राजनीतिक परिवर्तन के कारण शून्य पड़ते हुए जनता के हृदय क्षेत्र में फैलने के लिए पूरा स्थान मिला। तो ये किसने माना था, ये माना था आपका जो आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने ही हिंदी साहित्य के इतिहास ग्रंथ में। तो ये वाला कथन बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है, चाहे वो यूजीसी नेट हो, चाहे एलटी कमीशन हो, पीजीटी हो या फिर कॉलेज कैडर हो, ठीक है, हर जगह ये प्रश्न पूछा गया है, तो इंपॉर्टेंट है। यहाँ से हमें ध्यान रखने वाली बात यह है कि भक्ति का आविर्भाव देश के कहाँ से, किस भाग से हुआ था, तो दक्षिण से हुआ था, केरल प्रांत से। और इसी संदर्भ में कबीर ने भी कहा था कि भक्ति द्राविड़ी उपजे लाए रामानंद प्रकट किया कबीर ने सात दीप नौखंड, इस तरीके से एक पंक्ति आती है। तो ये भी इंपॉर्टेंट प्रश्न हो सकता है यहाँ पर पूछा जाए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम। इसके बाद जो अगला प्रश्न है, जब प्राकृत की भाषा, प्राकृत बोलचाल की भाषा न रह गई तभी अपभ्रंश साहित्य का आविर्भाव समझना चाहिए। तो ये मैंने आपको पहले ही कह दिया कि प्रकरण नंबर दो जो आदिकाल का आता है अपभ्रंश काव्य, उसकी शुरुआती पंक्तियां हैं। देखना, एक तो शुरुआती पंक्तियां इसकी, और दूसरा सबसे पहले जो इसने अपना काल विभाग किया है आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने, उसकी भी पहली पहल पंक्ति आती है, जहां पर यह कहता है देखना कि प्रत्येक देश का साहित्य वहां की जनता की चित्तवृत्ति का संचित प्रतिबिंब होता है। ये दो वाली पंक्तियां बड़ी ही महत्वपूर्ण है, हमेशा इनको पूछा गया है, बहुत ही जरूरी पंक्तियां हैं ये, तो इसको आपने याद रख लेना है। यहाँ भी शुक्ल है, तो ये हम सब लोगों के लिए एक यहाँ पर इंडिकेशन है कि हमें सब लोगों को क्या करना है, हमें आचार्य रामचंद्र शुक्ल का इतिहास जो है वो जरूर थोड़ा सा देखना है, और जितने भी इसमें प्रसिद्ध प्रसिद्ध लेखक हैं उन सबको पढ़ के जाने की जरूरत है। नेक्स्ट आता है आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने किस कवि को हिंदी का प्रथम महाकवि घोषित किया है, तो ये थे चंदबरदाई एंड महाकाव्य इसने माना था पृथ्वीराज रासो को। तो यहाँ पर भी अगला प्रश्न जो है इसी से रिलेटेड ही पूछा गया है, ठीक है, तो इसको आप यहाँ पर याद रख लीजिए कि जो आपका पृथ्वीराज रासो को हिंदी का प्रथम महाकाव्य किसने माना था, रामचंद्र शुक्ल ने माना है, लेकिन साथ ही साथ मिश्र बंधु अगर होगा तो मिश्र बंधु ने भी यही बात स्वीकार की थी।
नेक्स्ट आता है अपभ्रंश का प्रमुख छंद कौन सा है? तो ये वाली लाइन भी देखना जो आपका अपभ्रंश काव्य है प्रकरण दो आदिकाल का, उसी में ही इन्होंने आगे कहा है देखना कि जब से प्राकृत बोलचाल की भाषा न रह गई तभी से अपभ्रंश साहित्य का आविर्भाव समझना चाहिए। और आगे ये कहते हैं कि पहले जैसे गाथा कहने से प्राकृत का बोध होता था, पीछे वैसे ही क्या हुआ, दोहा या दूहा कहने से अपभ्रंश का जो बोध होने लगा। सिंपल सी बात है। तो अपभ्रंश का जो मुख्य छंद क्या है वो दोहा या इसको दूहा भी कहा जाता है, ये चीज़ याद रख लेना है। अगर प्राकृत का पूछा जाए तो प्राकृत का गाथा या गाहा छंद जो है वो इंपॉर्टेंट है। ये वाला प्रश्न भी महत्वपूर्ण है, अक्सर ये भी पूछा जाता रहता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, आलाखंड किस रचना का दूसरा नाम है? तो रासो साहित्य से एक और ग्रंथ पूछा गया है यहाँ पर। आलाखंड का जो दूसरा नाम था ये था परमाल रासो, जो जगनिक की रचना रही है। आल्हा क्या है? आल्हा एक प्रकार का गीत है जो वर्षा ऋतु में गाया जाता है उत्तर प्रदेश के बैसवाड़ा इत्यादि क्षेत्रों में। यहाँ से ये वाला प्रश्न भी कई बार पूछा जाता है। आल्हा और ऊदल नामक दो वीर सरदारों की वीरता का वर्णन भी इसमें मिलता है। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट रचना है आपकी परमाल रासो। विजयपाल रासो नला जो नरपति नाला की रचना है और दलपति विजय की खुमान रासो, हमीर रासो शारंगधर की रचना रहेगी। तो ये भी इंपॉर्टेंट है यहाँ पर कि इनके ग्रंथकारों का आपको थोड़ा सा याद रखना जरूरी है। नेक्स्ट आता है अपभ्रंश की उत्तरकालीन अवस्था का नाम क्या है? मतलब सिंपल सा प्रश्न है कि जो हिंदी के विकासक्रम में हम पढ़ते हैं कि जब हम संस्कृत, पाली, प्राकृत, अपभ्रंश, अवहट्ट, पुरानी हिंदी, हिंदी, आधुनिक हिंदी, इंग्लिश, इस तरीके से जब हम पढ़ते हैं तो ये क्रम जो हमें याद होना चाहिए, क्योंकि कई बार इसको क्रमानुसार लगाने के लिए भी पूछा जाता है। तो यहाँ पर अपभ्रंश की जो उत्तरकालीन मतलब बाद की जो अवस्था है वो थी अवहट्ट। सखी संप्रदाय के संस्थापक कौन है? भक्तिकाल से अगला प्रश्न यहाँ पर पूछा गया है, जो कृष्ण भक्ति के अंतर्गत आने वाला प्रमुख संप्रदाय है। सखी संप्रदाय ये स्वामी हरिदास के द्वारा चलाया गया, इसे हरिदासी संप्रदाय के नाम से भी जाना जाता है, साथ ही साथ इसे टट्टी संप्रदाय के नाम से भी जाना जाता है। डॉक्टर नगेंद्र ने अपनी हिंदी साहित्य की इतिहास पुस्तक में इसके बारे में बताया है कि जो एक ग्रंथ आता है देखना, उसको आपने याद रख लेना है कि उसमें इसका क्या मिलता है, सबसे पहला जिक्र जो है वो इसमें मिलता है। निज़मत सिद्धांत संग्रह कुछ इस तरीके से एक रचना आती है, उसको आपने देखना है कि वो कौन सी रचना रही जिसमें इस संप्रदाय का जो उल्लेख मिलता है। ठीक है, तो ये भी इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर मध्वाचार्य का जो था देखिए ये था ब्रह्म संप्रदाय, ये द्वैतवाद को मानने वाला जो दार्शनिक इसका मत रहा है। सखी संप्रदाय में श्री कृष्ण का उल्लेख जो है वो किस तरीके से है, ये वाले प्रश्न भी पूछे जाते हैं, क्योंकि जितने भी हमारे कृष्ण भक्ति से संबंधित संप्रदाय रहे हैं उनमें कृष्ण का उल्लेख कैसा है, ये प्रश्न भी इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पर ध्यान देने वाली बात यह है कि जो इनका स्वामी हरिदास का सखी संप्रदाय रहा, इसके जो कृष्ण रहे हैं वो कैसे कृष्ण हैं, वो हैं आपके निकुंज बिहारी कृष्ण। यहाँ से ये भी चीज़ भी पूछी जा सकती है।
मध्वाचार्य का जो आपका ब्रह्म संप्रदाय, इसमें द्वैतवाद आता है, जहां पर द्वैतवाद से रिलेटेड आप देखेंगे 2014 में भी प्रश्न पूछा गया था कि द्वैतवाद में क्या होता है। ये जगत जो इस संसार को क्या मानते हैं, सच मानते हैं, और आत्मा और परमात्मा में ये दो चीज़ें मानते हैं। ये चीज़ आपको यहाँ पर ध्यान रख लेना है। वल्लभाचार्य, वल्लभाचार्य जो रहे ये आपके इसी संप्रदाय रुद्र संप्रदाय के अंतर्गत भी आते हैं, लेकिन इन्होंने अपना संप्रदाय वल्लभ संप्रदाय भी चलाया, साथ ही साथ इन्होंने पुष्टि मार्ग का प्रवर्तन भी किया है। ये भी इंपॉर्टेंट है। पुष्टि मार्ग के अंतर्गत कितने मार्ग आते हैं? तीन मार्ग हैं, मर्यादा मार्ग, प्रवाह मार्ग और पुष्टि मार्ग। ये भी याद रखने लायक चीज़ है। पुष्टि से हम क्या समझते हैं? पुष्टि से अभिप्राय है भगवद अनुग्रह, ये भी इंपॉर्टेंट है। फिर आता है हित हरिवंश। हित हरिवंश ने चलाया था राधा वल्लभ संप्रदाय। तो राधा वल्लभ संप्रदाय में क्या है, इसमें गद्दी पूजा का विधान आता है। जिस तरीके से यहाँ पर निकुंज बिहारी कृष्ण की बात की जाती है, लेकिन यहाँ पर हित हरिवंश के द्वारा जो चलाया गया राधा वल्लभ संप्रदाय, ये क्या रहा, ये जो है आपका इसमें आता है राधा महत्वपूर्ण है और एक गद्दी रहती है जिसमें श्री राधा अंकित रहता है और उसी का इसमें उपासना होती है। और साथ ही साथ श्री कृष्ण जो रहे हैं वो आनुषंगिक रूप में इसमें वर्णित मिलते हैं। ये चीज़ भी हित हरिवंश के द्वारा जो प्रचलित संप्रदाय रहा राधा वल्लभ संप्रदाय, उसमें इंपॉर्टेंट है। हित हरिवंश जो है वो किसके अवतार माने जाते हैं, ये आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं सारे लोग कि इसका क्या आंसर होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखिए अद्वैतवाद के संस्थापक कौन हैं? तो अद्वैतवाद के जो संस्थापक हैं ये हैं शंकराचार्य, ये हम सब लोग जानते हैं। शंकराचार्य को भक्ति का आदि प्रवर्तक भी माना जाता है, ये भी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। शंकराचार्य ने चार मठों की स्थापना भी की थी। चार मठ इसने कहाँ कहाँ बताए थे, ये भी आप कमेंट सेक्शन में जाकर जरूर बताइएगा। बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है ये वाला भी। शंकराचार्य ने जगत को मिथ्या माना है, इसने जो एक ही ईश्वर, एकेश्वरवाद की भावना को इसने चलाया था। और बाद में भक्ति काल के चार स्तंभों में से कौन सा ऐसा लेखक रहा जो एकेश्वरवाद या फिर शंकराचार्य के अद्वैतवाद को मानता था या अद्वैतवाद से जिसका संबंध माना जाता है, ये भी आप मुझे बता सकते हैं। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है ये वाला भी। नेक्स्ट आता है मध्वाचार्य, इसके बारे में हमने ऊपर ही पढ़ लिया कि ये द्वैतवाद के प्रवर्तक रहे। वल्लभाचार्य ये आपका रुद्र संप्रदाय के अंतर्गत आते हैं और जो रामानुजाचार्य है इनका विशिष्टाद्वैतवाद का सिद्धांत आता है और ये श्री संप्रदाय के अंतर्गत आते हैं। ठीक है, रामानुजाचार्य ने भक्ति सीमित कर दी थी समाज के उच्च वर्ग तक ही, क्षत्रिय और ब्राह्मण वर्ग तक, ये भी ध्यान रख लेना है। और भक्ति के मार्ग बाद में किसने खोले थे, वो खोले थे अब रामानंद जी ने सबके लिए। ये वाला प्रश्न भी महत्वपूर्ण है। आज का आखिरी प्रश्न हम देखते हैं। आज का आखिरी प्रश्न हमारे बीच है पच्चीसवां क्वेश्चन। देखिए यहाँ पर, यहाँ पर लिखा है कि जो आपका जन्म काल की दृष्टि से निम्नलिखित कवियों का सही अनुक्रम क्या है। तो जन्म काल की दृष्टि से मतलब क्रमानुसार वाले प्रश्न यहाँ पर इसमें भी पूछे जाते हैं और हमारा जो यूजीसी नेट का पेपर रहता है उसमें भी इस प्रकार के प्रश्न जो हैं वो पूछे जाते हैं। लेकिन हमें यहाँ पर ध्यान देने वाली बात यह है कि जो मुख्य मुख्य नाम है उन्हीं को ही पूछा जाता है, ऐसा कोई बिल्कुल का ऐसा नाम नहीं है कि वो आपको पूछा जाएगा। तो इसमें से सबसे पहले यहाँ पर पूछा गया है देखिए कि नामदेव का सम, समय क्या था। तो यहाँ पर इनका जो समय माना जाता है ये लगभग 1135 के आसपास विद्यमान थे, बारहवीं शती के आसपास। कबीर हम सब लोग जानते हैं तेरह सौ अंठानवे हो जाएगा। इसके अलावा सुन आपका अगला जो नाम है, वैसे सुंदरदास सबसे लास्ट में इसमें आने थे, लेकिन यहाँ पर देखेंगे हम कि सबसे पहले क्या है आपका नामदेव होना चाहिए। तो नामदेव सबसे पहले आ जाएगा आपका 1135 में, कबीर उसके बाद तेरह में, दादू दयाल जो चौदह सौ उनहत्तर, सुंदरदास सबसे लास्ट में आ जाएंगे, ये छियानवे में आ जाएंगे। सोलह सौ के आसपास इनका जो टाइम पीरियड है ये आपको यहाँ ध्यान रख लेना है। तो यही था आपका जो प्रमुख जितने भी आपके भक्ति काल के रहे हैं, देखना जो संत कवि रहे हैं उन उनसे प्रश्न जरूर पूछा जाता है। दूसरी चीज़ यहाँ पर यह भी पूछी जाती है कि इनको इन संत कवियों को जो है वो क्या रखा जाए, इनको क्रमानुसार रखा जाए, या फिर कई बार पहचान करने को भी आ जाता है कि इनमें से कौन सा ऐसा लेखक है जो संत काव्यधारा के अंतर्गत नहीं आता है, या जो फिर आपका इसमें मतलब कृष्ण काव्य के अंतर्गत है या राम काव्य के अंतर्गत है। इस तरीके के प्रश्न भी यहाँ पर पूछे जाते हैं, तो इनको भी हमें ध्यान रखने की ज़रूरत है। तो ये थे आपके जो प्रमुख प्रमुख लेखक रहे हैं। ठीक है, आज के 25 प्रश्न इतने ही थे। तो I hope कि आपने इन 25 क्वेश्चंस को एंजॉय ज़रूर किया होगा। अगर आपको इसमें कहीं पर भी कोई भी प्रश्न में कोई डाउट है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। तो फिलहाल आज के लिए इतना ही, बहुत जल्द मिलेंगे हम इसका अगला पार्ट लेके। तो तब तक के लिए जय हिंद, बाय बाय।